अब तक बिहान अहान का फीवर बढ़ता जा रहा था। लही एलविश के फेस पर गुस्सा था। एलविश के फेस पर अभी भी रेसेस थे। एलविश गहरी सोच में लग रहा था। तभी एलविश का फोन रिंग करने लगा। यह एलविश का नया फोन था जो अभी कुछ घंटे पहले ही उसने लिया था। एलविश ने अपना फोन पिक किया। दूसरी तरफ से फोन में कुछ ऐसा क्या होगा जिससे एलविश की आंखें बड़ी बड़ी हो गई और जल्दी से जायद से बोला, कार निकालो। जिस पर जायद बोला, किस लिए और कॉल किसका था ब्रो? जिस पर एलविश बाहर की तरफ जाते हुए बोला, हॉस्पिटल। अब आगे कहर विहान और आहान को अपने सीने से लगाकर बैठी थी। विहान और आहान का बहुत तेज फीवर था, उनका बदन तप रहा था। कहर अपने दोनों बेटों के फेस देखे और उसके होंठ कांपने लगे। अभी कुछ घंटे पहले ही उसके दोनों हंसी खुशी खेल रहे थे और कितने एक्साइटेड थे। अब कहर पछता रही थी कि वह क्यों अपने बेटे को घुमाने ले गई। कम से कम चर में रहते तो सही तो रहते, उनकी कंडीशन इतनी बुरी नहीं होती। कहर को लग रहा था ये सब उसकी वजह से हुआ है। कहर की आंखों से आंसू लुढ़क कर उसकी गाल पर आ गए। कहर, तू कमजोर नहीं पड़ सकती, अगर तू कमजोर पड़ गई तो सब कुछ खत्म हो जाएगा। आहान और विहान अपने मम्मा के पास होने से ही शांत थे, वरना अभी तक तो उनके हालात और खराब हो जाती। कहर जानती थी कि अभी उसके बेटे छोटे हैं तो समझ नहीं पा रहे हैं। मम्मा ठंड लग रही है। कहर ने देखा उसके दोनों बेटे कांप रहे हैं, इसलिए उसने नर्स की तरफ देखा और बोली, क्या आप मुझे कुछ ऐसा दे सकती है जिससे मैं अपने बच्चों को ढक सकूं? तभी समीर ने कहर की तरफ देखा और बोला, मैं अभी कंबल लेकर आता हूं। जिस पर कहर ने अपना सिर हाँ हिला दिया और बोली, ईशान का ध्यान रखना। ईशान रोते रोते समीर के कंधे पर सर रखकर सो गया था। समीर ने अपना सिर हिला दिया और वहां से चला गया। वही एलविश हॉस्पिटल पहुंच गया था। एलविश लंबे लंबे कदम लेते हुए कॉरिडोर से होते हुए सीधा बोर्ड के अंदर दाखिल हो गया। अंदर का नजारा देखकर उसकी आंखें गुस्से से लाल हो गई। एलविश गुस्से से चिल्लाते हुए बोला, क्या हो रहा है यहाँ पर? तभी रूम में मौजूद शख्स ने एलविश की तरफ देखा और एक पल के लिए सभी डर गए। रूप ने अपने कदम वार्ड के अंदर रखे और सबकी तरफ देखते हुए बोली, मैंने पूछा है क्या हुआ यहाँ? तभी एलविश की नज़र हॉस्पिटल बेड पर गई जिस पर उसकी दादी लेटी हुई थी। तभी एलविश की छोटी चाची की बेटी और उसकी बहन रोमा आई और बोली, बड़े भाई दादी कुछ खा रही है ना कुछ पी रही है, उनका कहना है कि वह आपसे मिलकर ही कुछ कहेंगे। माँ पापा बड़े पापा सब कब से ट्राई कर रहे हैं लेकिन वह किसी की नहीं सुन रही है और उन्हें दवाई भी लेनी है। डॉक्टर ने उन्हें अर्जेंटली दवाई लेने के लिए कहा है वरना उनकी कंडीशन और खराब हो जाएगी, लेकिन दादी सुनने को तैयारी नहीं है। जिस पर एलविश ने अपनी दादी को देखा और घूरने लगा और उसके बाद चलकर हॉस्पिटल बेड के पास आ गया और अपनी दादी को घूरते हुए बोला, दादी यह सब क्या लगा रखा है आपने? डॉक्टर ने आपको कहा है कि दवा लीजिए तो आप अपनी दवा टाइम पर क्यों नहीं लेते? जिस एलविश की दादी ने एलविश को देखा और बोले, आ गए। तुम अभी आने की जरूरत क्या थी? मेरे मरने के बाद क्या जरूरत थी तुम्हें अभी आने की? मेरा मरा हुआ मुंह देखने चले आते। वही समीर वार्ड में वापस आ गया और उसने कहर को कंबल दिया। कहर ने अपने दोनों बेटे को कंबल से ढक दिया और बोली, बस अभी ठीक हो जाओगे तुम दोनों। तभी विकास दास वार्ड के अंदर दाखिल हुए और चलकर कहर के पास आने लगे। विकास दास ने कहर की तरफ देखा और बोला, आप फिक्र मत करिए, जल्दी ही हम आपके बच्चों को इस दर्द से राहत दे देंगे। जिस पर कहर विकास दास को देखते हुए बोली, लेकिन वह कैसे? इस पर विकास दास ने कहा, मेरे बड़े भाई। तभी वार्ड के अंदर एक शख्स दाखिल हुआ। विकास दास ने तुरंत उसकी तरफ देखा और बोला, बड़े भाई आप आ गए, thank you so much आने के लिए। मैंने इतनी अर्जेंटली आपको इसलिए बुलाया क्योंकि यहाँ पर आपकी जरूरत थी। कहर की तरफ इशारा करते हुए कहा, ये पेशेंट की माँ है। कहर हैरानी से बोली, मिस्टर मनोज दास, डॉक्टर मनोज दास। उसे यकीन नहीं हो रहा था जिस डॉक्टर से वह इतने दिनों से मिलने का ट्राई कर रही थी वह उसकी आंखों के सामने खड़ा था। अब कहर को एक उम्मीद की किरण दिखाई दे रही थी, अब शायद उसके बच्चे ठीक हो जाएंगे। उसकी आखिरी उम्मीद डॉक्टर मनोज दास ही थे। कहर डॉक्टर मनोज दास को देखकर बहुत ज्यादा खुश थी, उसे एक उम्मीद की किरण नजर आई थी। डॉक्टर मनोज दास ने डॉक्टर विकास दास को देखा और बोले, तुमने मुझे इतनी अर्जेंटली क्यों बुलाया? डॉक्टर मनोज दास की उम्र करीबन फोर्टी के ऊपर थी। जिस पर डॉक्टर विकास दास ने मनोज दास को देखा और बोले, बड़े भाई दो पेशेंट है जिनका इलाज सिर्फ आप कर सकते हैं, इस वजह से आपको बुलाया क्योंकि आपके पास ही कोई सॉल्यूशन होगा। जिस चीज की आपको इतने दिनों से तलाश थी शायद आज पूरी हो जाए। जिस पर डॉक्टर मनोज दास ने डॉक्टर विकास दास को भौहें उचका कर देखा और बोले, तुम कहना क्या चाहते हो? जिस पर डॉक्टर विकास दास ने अपने सामने खड़े शख्स डॉक्टर मनोज दास को देखा और बोले, आप पहले पेशेंट से तो मिल लीजिए, उसके बाद आपको सब क्लियर हो जाएगा और आपके सवालों के जवाब भी मिल जाएंगे, फिर आपको शायद मुझसे सवाल पूछने की जरूरत ना पड़े। जिस पर डॉक्टर मनोज दास ने अपने छोटे भाई को देखा और उसे घूरते हुए बोले, ओके। तभी डॉक्टर विकास दास ने डॉक्टर मनोज दास को कहर की तरफ इशारा किया। कहर को देखने के बाद डॉक्टर मनोज दास ने अपने छोटे भाई को घूरते हुए बोला, ये तो पूरी तरीके से ठीक लग रही है। तभी डॉक्टर विकास दास ने कहा, पहले आप उसकी गोद में मौजूद बच्चों को तो देखिए, वह है असली पेशेंट। जिस पर डॉक्टर मनोज दास ने अपना सिर हिला दिया। प्रोफेशनली चलकर कहर के पास आ गए और उन्होंने कहर से पूछा, क्या हम पहले कभी मिले हैं? डॉक्टर मनोज दास को कहर कहीं देखी देखी सी लग रही थी, लेकिन उन्हें याद नहीं आ रहा था।
जिस पर कहर ने कहा, डॉक्टर मनोज दास मैं आपसे मिलने आई थी, लेकिन आपके गार्ड्स ने मुझे अंदर नहीं आने दिया। तभी डॉक्टर मनोज दास के माइंड में हिट हुआ और उन्होंने कहर की तरफ देखा और सोचने लगे, यह वही लड़की है जो उनके घर के सामने उनका इंतजार कर रही थी। डॉक्टर मनोज दास ने कहर को विंडो से देखा था और वह ये भी जानते थे कि कहर ने उनका बहुत वक्त तक इंतजार किया था। रात हो गई थी, तब तक ये लड़की वहीं पर खड़ी थी। तभी डॉक्टर मनोज की नज़र अचानक की कहर की गोद में मौजूद उन दो छोटे छोटे बच्चों पर गई और एक पल में उनकी आंखें हैरानी से फैल गई। वह तुरंत देखते ही समझ गए थे कि यह कौन सा डिसऑर्डर है और इस डिसऑर्डर को वह कैसे एक पल में नहीं पहचानते, क्योंकि इतने सालों से इसी पर तो काम कर रहे थे। डॉक्टर मनोज दास समझ गए थे कि उनके छोटे भाई ने उन्हें यहाँ पर क्यों बुलाया था और उनके सवालों के जवाब भी उन्हें मिल गए थे। डॉक्टर मनोज दास ने बिना कहर के कहे सब समझ गए थे। उन्होंने अहान और विहान की तरफ अपना हाथ बढ़ाया और धीरे से उनको टच किया। तभी आहना बिहान डर गए और अपनी मम्मा से और जोर से लिपट गए, जिससे कहर धीमी आवाज में बोली, रिलैक्स मम्मा है। डॉक्टर मनोज दास ने कहर को देखा और बोले, डिसऑर्डर के बारे में क्या जानती हैं आप? जिस पर कहर ने डॉक्टर मनोज दास को देखा और बोली, नो। जिस पर डॉक्टर मनोज दास ने कहर को देखते हुए दोबारा सवाल किया, आप मुझसे क्यों मिला चाहती थी? जिस पर कहर ने इमोशनल होकर कहा, इसी डिसऑर्डर के लिए, क्योंकि मुझे डॉक्टर वीरेंद्र दास ने आपके बारे में बताया था। अब वह दुनिया में नहीं है, वही मेरे बच्चों के का ट्रीटमेंट कर रहे थे, लेकिन अब वह इस दुनिया में नहीं है। तो कहते कहते कहर खामोश हो गई। डॉक्टर मनोज दास समझ गए थे कि आगे कहर के शब्द क्या थे। डॉक्टर मनोज दास सीधे खड़े हो गए। वीरेंद्र दास उनका बड़ा भाई था, दोनों भाइयों में बिल्कुल नहीं बनती थी, लेकिन कुछ वक्त पहले ही उसके बड़े भाई की डेथ हो गई थी, जिससे मनोज दास को बहुत इफेक्ट हुआ था, क्योंकि कहीं ना कहीं वह अपने भाई से बहुत प्यार करता था। बस उनकी छोटी सी मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह से दोनों के बीच नहीं बनती थी। आज अपने भाई का जिक्र सुनकर डॉक्टर मनोज दास इमोशनल हो गए, क्योंकि कहर की बातों से वह इतना समझ गया था कि उसका भाई उस पर ट्रस्ट करता था और उसे बिलीव था कि वह एक अच्छा डॉक्टर है, इसलिए तो उन्होंने कहर को उसके पास भेजा। डॉक्टर मनोज दास ने देखा कि इन दोनों बच्चों की हालत बहुत खराब है, अगर उन्होंने सही समय पर कुछ किया नहीं तो उनकी कंडीशन और खराब हो जाएगी, क्योंकि ऐसी कंडीशन को उनसे बेहतर कौन समझ सकता था। उनके पास पहले से एक ऐसा पेशेंट था और वह कैसे तड़पता था वह अच्छे से जानते थे। तभी डॉक्टर मनोज दास ने कहर को दिखा और बोले, आप अपने दोनों बच्चों को खुद से दूर कर दीजिए, तभी हम अच्छे से इनका चेकअप कर सकेंगे। कहर ने धीरे से अपने दोनों को देखा और उनके सिर पर हाथ फिरते हुए प्यार बोली, विहान और आहन, डॉक्टर अंकल तुम्हारा चेकअप करेंगे, इसलिए मम्मा तुम्हें खुद से दूर कर रही है, लेकिन मम्मा तुम्हारे पास ही रहेगी, इसलिए तुम दोनों परेशान मत होना, ओके। तभी विहान और आहन कुछ नहीं बोल रहे थे। कहर घबरा गई, उसने जल्दी से विहान और आहन को हिलाया, लेकिन उसके दोनों बेटे कोई हरकत नहीं कर रहे थे। समीर भी डर गया। कहर ने अपने दोनों बेटों को सीने लगाया और रोते हुए बोली, डॉक्टर कुछ कीजिए मेरे बच्चे। कहर रोने लगी थी। तभी डॉक्टर मनोज दास ने कहर को देखते हुए कहा, आप फिक्र मत करिए। डॉक्टर मनोज दास ने विहान और आहन को टच किया और फिर कहर को देखते हुए बोले, ज्यादा फिक्र मत करिए, दोनों बस बेहोश हो गया है। कहर ने इमोशनल होकर आहन और विहान को देखा और रो पड़ी। वह कितना डर गई थी, एक पल के लिए तो उसकी जान निकल गई थी। उसे ऐसा लगा जैसे उसकी आत्मा उसके शरीर से निकल गई हो। उसका दिल कांप उठा था। डॉक्टर मनोज दास के कहने पर कहर ने अपने दोनों बेटे को ठीक से हॉस्पिटल बेड पर लिटा दिया, लेकिन उनको छोड़कर कहीं नहीं हिली थी। डॉक्टर मनोज दास अहाना विहान को चेक कर रहे थे। वह कंफर्म करना चाहते थे कि यह वही डिसऑर्डर है ना जो वह सोच रहे थे। डॉक्टर मनोज दास ने कहर की तरफ देखते हुए पूछा, आप पहले इनको कौन सी मेडिसिन दे रही थी? जिस पर कहर ने डॉक्टर मनोज दास के सवालों का जवाब देते हुए कहा, मुझे वीरेंद्र दास जी ने जो मेडिसिन दी थी वही मेडिसिन अपने बेटे को देती थी और उससे उन्हें जल्दी ही फर्क पड़ जाता था। दो तीन घंटे में वह दोबारा नॉर्मल हो जाते थे। जिस पर डॉक्टर मनोज दास कहर को देखने लगे और बोले, क्या आपके पास अभी भी वह मेडिसिन मौजूद है? तभी कहर बोली, नो, मेरे पास कोई मेडिसिन नहीं है, अगर होती तो मेरे बेटों की ऐसी कंडीशन ही नहीं होती। जिस पर मनोज डॉक्टर दास ने कहर को देखा और फिर कुछ नहीं बोले, लेकिन वह क्यूरोस थे ये जानने के लिए कि उनके भाई ने ऐसी कौन सी मेडिसिन की खोज की थी जिसे असर सिर्फ दो तीन घंटे में सही हो जाता था, क्योंकि वह मेडिसिन जो अपने पेशेंट को दे रहे थे उससे उनका पेशेंट करीबन सिक्स से सेवन घंटे बाद जाकर नॉर्मल होता है। डॉक्टर मनोज दास ने अपने बैग से मेडिसिन निकाली, क्योंकि अभी कुछ घंटे पहले ही वह एलविश को मेडिसिन देकर आया था और अब वही मेडिसिन वह अहाना विहान को देने वाला थे। उस मेडिसिन की स्मॉल क्वांटिटी पहले बच्चों को देने वाला थे ताकि उनको कोई हार्म ना हो, क्योंकि वह दवा बहुत हार्ड थी। डॉक्टर मनोज दास ने कहर को दिखा और बोले, आप अपने बेटों को यह मेडिसिन अभी के अभी दे दीजिए और थोड़ा वेट करिए, इसका असर होने में सिक्स से सेवन घंटे लगेंगे, उसके बाद ये दोनों नॉर्मल हो जाएंगे। जिस पर कहर ने जल्दी से मेडिसिन ली और डॉक्टर मनोज दास को देखते हुए इमोशनल होकर बोली, thank you so much doctor. तभी डॉक्टर मनोज दास ने कहा, यह मेरा काम है, मेरे लिए हर एक पेशेंट इम्पोर्टेंट है, फिर चाहे वह कोई भी हो। जिस पर कहर ने अपना सिर हाँ में दिया और फिर अपने दोनों बेटों को बारी बारी से वह दवा खिला दी। डॉक्टर मनोज दास ने आहान और विहान को इंजेक्शन भी लगा दिया था। तभी डॉक्टर मनोज दास ने कहर को देखा और बोले, आप चाहे तो अपने दोनों बेटे को घर ले जा सकती है, क्योंकि उनके यहाँ पर रहना सही नहीं है। आप कुछ वक्त के लिए दोनों को लोगों की नजरों से दूर रखें और प्लीज ध्यान रखेंगे कि कोई भी फीमेल गलती से आपके बच्चों को टच न करें, एडवाइज कंडीशन और ज्यादा बिगड़ सकती है।
डॉक्टर मनोज दास ने कहर का नंबर ले लिया था ताकि वह कभी भी कहर से कांटेक्ट कर सके और कहर भी डॉक्टर मनोज के कांटेक्ट में ही रहना चाहती थी। कहर ने अहान और विहान की तरफ देखा और फिर अपने दोनों बेटों के बालों में हाथ फेरने लगी। उसकी आंखों में वापस आंसू आ गए। उसके दोनों बेटे जितने भी शैतान थे लेकिन उनकी शैतानियों से ही तो वह जीती थी। आहान और विहान को ऐसे देखकर कहर का कलेजा फटा जा रहा था, लेकिन डॉक्टर मनोज दास कहर के हाथ को देख रहे थे जो अपने बेटों को प्यार से छू रही थी। डॉक्टर मनोज थोड़े आश्चर्यचकित भी थे, ये कैसे पॉसिबल है अगर फीमेल की टच से ही यह इन्फेक्शन या एलर्जी होती है जिससे डिसऑर्डर और ज्यादा हार्मफुल हो जाता है, लेकिन यहाँ पर कहर के टच करने से कुछ भी नहीं हो रहा था। आखिर यह कैसे पॉसिबल है? थी तो वह भी एक फीमेल ही। जिस पर कहर ने डॉक्टर मनोज दास को thank you बोला और उसके बाद समीर और कहर आहान और विहान को होटल लेकर आ गए। तभी डॉक्टर मनोज दास ने अपने फोन को देखा और फिर एलविश का नंबर डायल कर दिया। दूसरी तरफ से कॉल पर कर लिया गया क्योंकि एलविश कभी भी डॉक्टर मनोज दास का कॉल को इग्नोर नहीं करता था। कहर ने अहान और विहान को देखा जो बेड पर लेटे हुए थे। उसके दोनों बेटे अभी भी होश में नहीं आए थे। कहर का दिल घबरा रहा था। अभी तक अहान या विहान किसी को होश नहीं आया था। टू घंटे बीत गए थे। कहर ने एक पल के लिए भी अपने बेटों को अकेला नहीं छोड़ा था। देखते देखते एक घंटा और बीत गया। कहर अपनी जगह से हिली भी नहीं थी। वहीं दूसरी तरफ डॉक्टर मनोज एलविश से फोन पर बात कर रहे थे। डॉक्टर मनोज इस वक्त काफी सीरियस लग रहे थे और एलविश भी दूसरी तरफ काफी सीरियस था। डॉक्टर मनोज ने सीरियस वॉइस में कहा, मिस्टर एलविश, अभी कुछ वक्त पहले मुझे दो पेटेंट मिले जिनका डिसऑर्डर सिमिलर आपके डिसऑर्डर जैसा था। जिस पर एलविश की भौहें तन गई और वह गंभीर आवाज में बोला, कौन है वह दो पेटेंट? जिस पर डॉक्टर मनोज दास ने कहा, वह दो छोटे छोटे बच्चे हैं जिनकी उम्र अभी का फाइव साल से कम है। ये सुनकर एलविश हैरान हो गया, इतने छोटे छोटे बच्चों को भी डिसऑर्डर था। एलविश को खुद का याद आ गया कि उसे भी तो ये डिसऑर्डर बचपन से ही था। एलविश ने अपनी गंभीर आवाज में कहा, तो तुम्हें कुछ पता चला कि आखिरी यह डिसऑर्डर को कैसे खत्म किया जा सकता है, कोई एंटीडोट मिला? जिस पर डॉक्टर मनोज दास ने कहा, ज्यादा कुछ खास नहीं और अभी वह दोनों बच्चे मेरे ही अंडर है। मेरा बड़ा भाई उन दोनों बच्चों का ट्रीटमेंट करता था। हो सकता है कि मुझे जल्दी ही कुछ पता चल जाए। मुझे अपने भाई की लेबोरेटरी जाना होगा। एलविश बोला, ओके, और मैं उन दो बच्चों से मिलना चाहता हूँ। कहर को रोना आ रहा था। अगर उसे पता होता कि ऐसा कुछ हो जाएगा तो वह कभी ट्रिप प्लान ही नहीं करती। उसे लग रहा था ये सब उसकी लापरवाही की वजह से हुआ है। अगर वह अपने बेटे को अकेला नहीं छोड़ती तो ऐसा कुछ होता ही नहीं। वह कितनी केयरलेस माँ है जो अपने बच्चों का ध्यान भी नहीं रख सकती। समीर ने कहर की तरफ देखा और बोला, कहर तुम जाकर चेंज कर लो, मैं इनका ध्यान रखता हूँ। तभी कहर ने समीर को देखा और रोते हुए बोली, मैं इन दोनों को छोड़कर कहीं नहीं जाने वाली एक पल के लिए भी।
नहीं समीर। तभी समीर बोला, तुम चिंता मत करो, you trust me ना, कुछ नहीं होगा, तुम जाकर चेंज करके आओ, तब तक मैं इन्हें एक पल भी नहीं छोड़ूंगा, I promise. Sameer ने कहर को पानी का गिलास दिया और बोला, रिलैक्स, सब ठीक हो जाएगा और तुम खुद को ब्लेम करना बंद करो कि यह सब तुम्हारी वजह से हुआ है। You just एक एक्सीडेंट था, न ही इसके बारे में तुम्हें पता था ना ही मुझे। कहर रोते हुए बोली, मुझे बहुत बड़ी गलती हो गई समीर, आज मेरे बेटों की ये हालात सिर्फ मेरी वजह से है। जिस पर समीर ने कहर को देखते हुए कहा, तुम्हारी वजह से कुछ नहीं हुआ है, तुम ज्यादा मत सोचो। वैसे भी अब विहान और अहान की हालत पहले से बेहतर है और थोड़ी देर में वह नॉर्मल हो जाएंगे। समीर ने किसी तरह कहर को वहां से जाने के लिए मना लिया था क्योंकि कहर वहां से हिलने के लिए तैयारी नहीं थी। कहर अभी भी उन्हीं कपड़ों में थी और उसके कपड़े बहुत गंदे हो गए थे। विहान और अहान ने उस पर उल्टियां जो की थी। कहर थोड़ी देर में बाथरूम से बाहर आई। कहर ने अपने कपड़े चेंज कर लिए थे और अहान और विहान दोनों के कपड़े लेकर उनके पास बैठ गई थी। कहर इस वक्त अपने दोनों बेटों को देख रही थी जो वन मिनट भी चुप नहीं बैठते थे, शैतानियां करते रहते थे। आज वह दोनों कितने शांति से लेटे हुए थे। कहर की आंखों में फिर आंसू आ गए। उसने ईशान की तरफ देखा जिसे समीर ने सुला दिया था। कहर ने धीरे से कंबल को साइड किया। उसने अहान और बिहान को देखा, वो दोनों पसीने से भीगे हुए थे। उन दोनों का बुखार उतर गया था। कहर ने देखा कि उसके दोनों बेटों के कपड़े खराब हो गए थे। कहर ने आराम से अहान और विहान दोनों के कपड़े निकाल दिए और दोनों को स्पंज बाथ देने लगी। उन दोनों के शरीर पर से रैशेज कम होने लगे थे। कहर अपने दोनों बेटों को स्पंज बाथ दे रही थी और उनको देखते हुए मुस्कुरा रही थी। अगर अभी ये दोनों होश में होते तो कहर को कभी ऐसा नहीं करने देते, क्योंकि उसके दोनों बेटे शाय थे और अपनी पीपी को अपनी मम्मा से छुपाते थे। कहर अभी विहान को स्पंज बार दे रही थी कि वह हिलने लगा। कहर ने जैसे विहान की मूवमेंट देखी वो उसके गाल को सहलाते हुए बोली, विहान। विहान के कान में जैसे ही अपने मम्मा की आवाज गई, उसने धीरे से अपनी आंखें खोली और धीमी आवाज में बोला, मम्मा। विहान की आवाज सुनते ही कहर एक बार फिर इमोशनल हो गई और उसने झुककर विहान के फोरहेड पर किस किया और बोली, हाँ मेरा बच्चा, मम्मा तुम्हारे पास ही है। विहान रोने लगा और रोते हुए मम्मा मम्मा करने लगा। कहर ने धीरे से विहान को उठाया और अपनी गोद में बैठा लिया और दुलारते हुए बोली, हाँ मम्मा तो यहीं पर है। विहान अभी छोटा था, उसके तीनों बेटे अभी फाइव साल के पूरे नहीं हुए थे। कहर डॉक्टर मनोज दास की शुक्रगुजार थी, वह किसी फरिश्ते की तरह आ गए थे क्योंकि उनकी दी हुई दवा का असर होता हुआ दिख रहा था। रैशेज तो बिल्कुल ही कम हो गए थे, दवा का असर होते होते फाइव घंटे लग गए थे, पर अभी भी वो दोनों पूरी तरीके से ठीक नहीं हुए थे। विहान रोते हुए बोला, मम्मा मेन को सांस नहीं आ रही थी, मेरे को ना दर्द भी हो रहा था। तभी कहर विहान की दोनों गालों को चुमते हुए बोली, कुछ नहीं हुआ है तुम्हें, देखो मम्मा से बातें कर रहे रहे हो ना तुम तुम तो मम्मा के बहादुर बच्चे हो। जिस पर विहान रोते हुए बोला, मम्मा मेरे को छोड़कर मत जाना, मुझे डर लग रहा है, मेरे को ऐसा लगा जैसे आप मुझसे दूर जा रहे हो मुझे छोड़कर। कहर विहान के आंसू को पूछते हुए बोली, क्यों डर लग रहा है मम्मा, है ना तुम्हारे पास, कुछ नहीं होगा मम्मा। तभी आहान धीरे से बोला। कहर ने जल्दी से आहान की तरफ देखा जो अभी धीरे धीरे उठकर बैठ गया था और रोते हुए कहर को देखने लगा और बोला, मम्मा। कहर ने आहान को भी अपने पास खींच लिया और उसे भी अपनी गोद में लिया और धीरे से बोली, नींद पूरी हो गई। जिस पर आहान ने धीरे से बोला, मामा क्या मैं सो गया था? कहर आहान और विहान दोनों को देखते हुए बोली, हाँ तुम दोनों सो रहे थे। तभी आहान रोते हुए बोला, मम्मा मैंने बहुत बुरा सपना देखा, मेरे को सांस नहीं आ रही थी और मैं कुछ बोल भी नहीं पा रहा था। कहर ने बहुत मुश्किल से अपने आंसू रोके और धीरे से बोली, तुम दोनों ठीक हो, आज तो तुम दोनों बहुत सोए, मम्मा को भूल ही गए। मम्मा। ईशान भागते हुए कहर के पास आ गया और कहर के सीने मुंह छुपाकर रोने लगा। ईशान अभी उठा था। कहर ने अपने तीनों को प्यार किया और बोली, तुम तीनों रो क्यों रहे हो? कहते कहते कहर खुद रो आई। कहर ने ईशान, आहन और विहान को अपने घेरे में लेकर बैठी थी। ईशान, आहन और विहान चुपचाप बैठे थे। आज वह तीनों कोई शैतानी नहीं कर रहे थे। समीर उन चारों को देख रहा था और उसके होठों पर छोटी सी मुस्कुराहट आ गई। वह कबाब में हड्डी नहीं बनना चाहता था, इसलिए चुपचाप सोफे पर बैठा था, लेकिन कुछ सोचकर वह रूम से बाहर चला गया। तभी कहर धीमे से बोली, तुम तीनों को क्या हुआ है आज? कहर ने अपने सिर को नीचे किया और अपने तीनों बेटे को देखा और उसे कुछ याद आने लगा। जब उसके दोनों तीनों बेटे छोटे छोटे थे तब वह उसकी गोद में आने के लिए एक दूसरे को नोचने लगते थे और लड़ते थे। तब उन तीनों का जन्म हुआ था तो कहर के लिए बहुत मुश्किल होती थी तीनों को संभालना। वह एक समय पर एक को ही अपनी गोद में ले पाती थी और जब उसके तीनों बेटे डर जाते थे तो आकर उससे ऐसे ही चिपक जाते थे। कहर का दिल भर गया और आज भी शायद तीनों डर गए थे, इसलिए उसे छोड़ नहीं रहे थे। तभी कहर धीमे से बोली, ईशान, आहान और विहान। ईशान, आहन और विहान ने अपना सिर उठाकर कहर की तरफ देखा और बोले, हम मम्मा। कर प्यार से बोली, आहान, विहान तुम दोनों ने कपड़े नहीं पहने। जिस पर आहान और विहान चौंक गए और उन दोनों ने अपना सिर नीचे कर कर देखा और जल्दी से अपनी मम्मा से दूर हो गए और कंबल के अंदर घुस गए। ये देखकर कहर मुस्कुरा दी। ईशान भी हंसने लगा। कहर आहान और विहान की हरकत को देखकर खुद को रोक नहीं पाई और धीरे से हंस दी।
आहन विहान दोनों की आंखें सिर्फ दिख रही थी। कहर ने सोचा जब ये तीनों एक साल के थे तो नंगू पंगू ही पूरे घर में घूमते थे, कपड़े पहनने पर तो जैसे इन तीनों की जान निकलती थी। आहान और विहान ने धीमी आवाज में बोले, मम्मा हमारे कपड़े कहाँ हैं? वह दोनों अभी भी ठीक से बोल नहीं पा रहे थे। तभी कहर धीरे से बोली, यह रहे तुम्हारे पकड़े। तभी कहर ने कंबल साइड कर दिया और बोली, इधर आओ मेरे पास, मैं तुम दोनों को कपड़े पहनती हूँ। तभी विहान धीरे धीरे सरक कर अपनी मम्मा के पास आ गया और बुदबुदाते हुए बोला, मम्मा जल्दी। कहर स्माइल करते हुए विहान के बालों में हाथ फेरा और फिर विहान को स्पंज बाथ देने लगी। कहर ने विहान के गुप्त अंग के साइड में एक निशान देखा और सोचने लगी, यह गुप्त निशान उसके तीनों बेटों के शरीर पर था और सेम जगह पर यह बिरथमाक था। उसके बाद कहर ने विहान को खड़ा किया। उसका छोटू सा बेटा कितना प्यारा लग रहा था। रैशेज खत्म हो गए थे। कहर ने विहान को शॉर्ट हाफ पैंट पहनाई और उसके बाद विहान की फेवरेट टी शर्ट। उसके बाद आहान धीरे धीरे सरक कर अपनी मम्मा के पास आ गया। कहर ने आहान को भी स्पंज बाथ दिया और फिर उसे खड़ा कर दिया और आहान के गाल को प्यार से चूमते हुए बोली, मेरा बेटू। आहान मुस्कुराने लगा, मेरी मम्मा। इतना कहने के बाद आहान ने अपनी छोटी छोटी बाहों को फैलाया और कहर को हक कर लिया। तभी ईशान की भौहें तन गई। उसकी मम्मा उसे बिल्कुल प्यार नहीं कर रही थी और उसके दोनों भाइयों पर प्यार लुटा रही थी। ईशान का मुंह फूल गया। अपने दोनों हाथों को अपने सीने पर लगाकर मुंह फुलाकर कहर को देखने लगा। कहर ने आहन को कपड़े पहनाए और फिर उसे कंबल में कवर दिया। फिर कहर ने ईशान की तरफ देखा तो ईशान ने मुंह फुलाकर अपना मुंह फेर लिया, जैसे वह अपनी मम्मा को अपना गुस्सा जताना चाहता हूँ। तभी कहर ने हल्का मुस्कुराते हुए कहा, ईशान अब तुम्हारी टर्न। तभी ईशान बिंगबंगाते हुए बोला, आपको मेरी याद आ गई, मुझे तो लगा था कि आप मुझे भूल ही गए, अब इसकी कोई जरूरत नहीं है। तभी कहर ने ईशान को पकड़कर अपने पास खींच लिया और उसे खड़ा कर दिया और अपने बेटे के फूले हुए गालों पर किस करते हुए बोली, तुम्हारे दोनों भाई आज बीमार थे ना? तभी ईशान मुंह फुलाते हुए बोला, इसलिए आप उनको ज्यादा प्यार करेंगे और मुझे इग्नोर करोगे, मैं भी तो आपका प्यारा बेटा हूँ, लेकिन आपको तो वह दोनों ही प्यारे लगते हैं। तभी कहर ने ईशान को देखा और उसके कपड़े उतार दिए और बोली, ओके मैं तुम्हें भी स्पंज पर दे देता हूँ, अब ज्यादा मुंह मत बनाओ। ये सुनकर ईशान ने बुदबुदाते हुए कहा, अब आप मुझे बिल्कुल प्यार नहीं करती। कहर ने अपना सिर ना में हिला दिया। यह उसके तीनों बेटे ही दूसरे से जलते रहते थे, उसमें वह क्या ही कर सकती है। तभी वहां पर समीर आ गया और उसने मुस्कुराते हुए कहा, बच्चा पार्टी और उनके मम्मा चलो डिनर रेडी है, आज आप लोगों के लिए स्पेशल मैंने डिनर बनाया है। ये सुनकर ईशान, आहान, विहान तीनों समीर को देखने लगे और बोले, सच्ची डैडा?
समीर ने खाने की ट्रॉली की तरफ इशारा करते हुए कहा, हाँ। अगली सुबह कहर हॉस्पिटल बिल पे कर रही थी। कहर ने रिसेप्शनिस्ट को बिल दिया और स्लिप लेकर वार्ड की तरफ जाने लगी। कहर अपने फोन पर मैसेज चेक कर रही थी, तभी वह किसी शख्स से टकरा गई और एकदम से लड़खड़ कर गिरने लगी। तभी शख्स ने कहर को अपनी बिजुओं में थाम लिया। कहर को ऐसा लगा था कि जैसे वह जमीन पर धम्म से गिर जाएगी, लेकिन तभी उसे महसूस हुआ कि दो मजबूत बाजुओं ने उसे थाम रखा है। कहर ने धीरे से अपनी एक आंख खोली और उस शख्स को देखा जिसने उसे थाम रखा था। तभी कहर ने झटके से अपनी आंखें खोल दी और देखा उसके सामने वह चेहरा था जिसे वह कभी नहीं देखना चाहती थी। एलविश कहर को एक टक देखे जा रहा था। जिस शख्स ने कहर को अपनी बाहों में थामा था वह कोई और नहीं एलविश था। कहर की आंखों के सामने फाइव साल पहले जो कुछ भी हुआ था वह घूमने लगा। वही एलविश ने अपने होंठ बीच लिए कहर जल्दी से खड़ी हुई। दोनों के बीच एक अजीब सी कश्मकश थी और दोनों एक दूसरे को गुस्से से देख रहे थे। वही थोड़ी दूर पर खड़े डॉक्टर मनोज दास ने एलविश को हैरान नजरों से देखा। उन्हें बहुत हैरानी हो रही थी क्योंकि ऐसा फर्स्ट टाइम था जब एलविश ने किसी लड़की को छुआ था और इसकी एलर्जी ने रिएक्ट नहीं किया था, वरना अभी तक एलविश की हालत बहुत खराब हो जाती थी, लेकिन वह ठीक से सीधा खड़ा था। कहर ने एलविश को इग्नोर किया और एलविश को क्रॉस करते हुए आगे बढ़ गई। वही एलविश की आंखें तीखी हो गई। एलविश ने गुस्से से मन ही मन कहा, फाइव साल पहले तूने मेरी जिंदगी बर्बाद कर दी, मुझे धोखा दिया, मुझे चीट कर कर किसी और शख्स के साथ भाग गई, मेरी इज्जत को सरेआम नीलाम कर दिया और अब तुम्हारा ऐसा रवैया है। कहर रघुवंशी, तुम्हारी आंखों में मुझे कोई गिल्ट अफसोस नहीं दिखता। तुम्हारी मुस्कुराहट की वजह छीन लूंगा मैं, तुम्हारी आंखों की इन चमक को मिटा दूंगा मैं। तुम्हें अफसोस होगा कि तुमने किस शख्स को धोखा दिया था, तुम्हें मेरे सामने कभी आना ही नहीं चाहिए था। कहर रघुवंशी। वही कहर की आंखें नम थी। एलविश को देखकर उसकी जख्म हरे हो जाते थे, उसे वह काली रात याद आने लग जाती थी जब उसकी जिंदगी बदल गई थी। कहर वार्ड के अंदर चली गई और अंदर का नजारा देखकर दंग रह गई। कहर ने अपने तीनों बेटों को देखा जिन्होंने डॉक्टर को परेशान करके रख दिया था। डॉक्टर उनको शांति से बैठने के लिए कह रहे थे, लेकिन उसके तीनों बेटे लाडलावाना की तरह घमंड से अपनी मनमर्जी से पूरे वार्ड में इधर उधर घूम रहे थे। कहर की आंखें छोटी छोटी हो गई। इन तीनों को देखो कैसे घूम रहे हैं जैसे हॉस्पिटल इनके बाप का है। तभी मून भौहें उचकाते हुए अंदर आ गई और जोर से बोली, यह तुम तीनों क्या कर रहे हो? अपनी मम्मा की आवाज सुनकर ईशान, अहान, बिहान तीनों ही जहां पर थे वहीं पर जम गए और तिरछी नजरों से एक दूसरे को देखने लगी और उसके बाद भागकर अपने मम्मा के पास आ गए और उनके पैरों से लिपट कर बोले, मम्मा आप कहाँ चले गए थे हमें छोड़कर? कहर ने अपने तीनों बेटों की भोली सी शक्ल को देखा। तभी कहर अपने तीनों बेटों को घूरते हुए बोली, मेरे सामने ये drama नहीं चलेगा, तुम तीनों ने क्यों सबको परेशान करके रखा है? अपनी मम्मा की डांट सुनकर आहान बिहान का मुंह लटक गया। तभी वार्ड के अंदर डॉक्टर मनोज दास दाखिल हुए। आहान और तीनों बच्चों की शैतानी तो वह भी देख रहे थे और सबसे ज्यादा हैरान वह इस बात से थे कि यह तीनों दिखने में बिल्कुल एक जैसे थे, सेम हाइट सेम फेस। उन्हें तुरंत पता चल गया कि यह तीनों बच्चे ट्रिपलेट्स हैं। डॉक्टर मनोज दास को देखकर कहर ने डॉक्टर मनोज दास को पॉलिटली हेलो बोला, जिस पर डॉक्टर मनोज दास ने कहर को देखा, फिर उसके तीनों बच्चों को देखने लगे और फिर हल्का सा मुस्कुरा दिए। तीनों छोटे छोटे बहुत ही एक साथ अच्छे लग रहे थे और तीनों ने कपड़े भी एक से पहन रखे थे। तभी डॉक्टर मनोज दास ने कहर को देखते हुए पूछा, ये तीनों आपके बच्चे हैं? जिस पर कहर ने डॉक्टर मनोज को अजीब नजरों से देखा। तभी डॉक्टर मनोज ने अपनी बात कंटिन्यू करते हुए कहा, तीनों बहुत ही प्यारे हैं। ये सुनकर कहर मुस्कुरा दी। डॉक्टर मनोज दास ने अहान विहान ईशान के बालों में बारी बारी से हाथ फेरा और उनके बाल खराब कर दिए, जिस आहान ईशान विहान तीनों डॉक्टर मनोज दास को सर्द निगाहों से घूरने लगे। ये देखकर डॉक्टर मनोज दास हैरान हो गए। ऐसा तो उन्हें सिर्फ एक ही शख्स घूरता था और वह था एलविश अग्निवंशी। फिर डॉक्टर मनोज दास कहर को देखने लगे, आखिर फंडा क्या था? कहर ने जब एलविश को टच किया था तब एलविश के डिसऑर्डर में रिएक्ट नहीं किया था, वही आहन और विहान पर भी कहर के टच का कोई असर नहीं हो रहा था। डॉक्टर मनोज दास कहर को देख रहे थे, उन्हें कहर का डीएनए चाहिए था। हो सकता है कि इस रियर डिसऑर्डर का एंटीडोट केयर का डीएनए इसमें कोई हेल्प करें। कहर ने डॉक डॉक्टर मनोज दास को अपनी तरफ ऐसे देखे पाया तो वह थोड़ा ऑकवर्ड हो गई और बोली, डॉक्टर मनोज दास। तभी डॉक्टर मनोज दास अपने होश में आए और उन्हें रिलायंस हुआ कि वह क्या कर रहे थे। तभी डॉक्टर मनोज दास माहौल को ठंडा करते हुए बोले, मुझे आपके दोनों बच्चों का एक बार चेकअप करना होगा। फिर ईशान आहना और विहान की तरफ देखते हुए बोले, लेकिन इन तीनों में से वह दो बच्चे कौन है? डॉक्टर मनोज दास खुद कंफ्यूज हो गए थे, उन्हें समझ नहीं आ रहा था। तीनों दिखने में एक जैसे थे, सेम कपड़े भी से पहन रखे थे और कैप भी लगाने की वजह से वह बहुत ही प्यारी लग रहे थे। कहर मुस्कुराने लगी, उसके तीनों बेटों की यही तो खासियत थी। उन तीनों के बीच डिफरेंस लगाना बहुत मुश्किल था। तभी कहर अयान को देखते हुए बोले, डॉक्टर अंकल के पास जाओ। लेकिन विहान और आहन अपनी जगह से नहीं हिले क्योंकि उन्हें डॉक्टर बिल्कुल पसंद नहीं थे बचपन से ही। वह बचपन से बड़े होते हुए डॉक्टर से गिरे हुए ही थे, इसलिए उन्हें डॉक्टरों से अजीब खुदज हैं। अयान ने जब देखा कि उसके तीनों बेटे ढीठ बने हुए हैं और उसकी बात नहीं सुन रहे तो वह गुस्से से डांटते हुए बोली, डॉक्टर अंकल के पास जाओ और कोई भी बदमाशी नहीं, अगर कोई भी बदमाशी की तो मार पड़ेगी।
अपनी मम्मा की धमकी सुनकर अहान विहान का मुंह लटका गया। डॉक्टर मनोज दास के पास चले गए। ये देखकर डॉक्टर मनोज दास मुस्कुरा दिए। असल में इसी हॉस्पिटल में एलविश की दादी भी एडमिट थी। एलविश उनसे ही मिलने आया था। एलविश भले ही अपनी दादी के पास बैठा था, लेकिन उसका पूरा ध्यान कुछ वक्त पहले हुए छोटे से हादसे पर था। कहर उससे टकराई थी और कहर उसकी बाहों में थी। इस चीज को एलविश अपने दिमाग से निकल ही नहीं पा रहा था। एलविश गुस्से से बोला, ये औरत में दिमाग पर कैसे कब्जा कर सकती है? नो। तभी एलविश की दादी सुमित्रा एलविश को देखते हुए इमोशनल होकर बोली, एलविश तुम वापस तो नहीं जाओगे ना? तभी एलविश ने नॉर्मली कहा, नो दादी, और फिर मन में बोला, मुझे यहाँ पर रहने का मकसद मिल गया है। मेरा मकसद है उस औरत की बर्बादी जिसने मेरी जिंदगी बर्बाद कर दी। इतना कहने के बाद एलविश वार्ड से बाहर चला गया। असल में एलविश के अस्पताल के सामने वाले मॉल के अंदर जाना था, उसे वहां से कुछ लेना था। एलविश लिफ्ट की तरफ बढ़ गया। एलविश लिफ्ट के अंदर दाखिल हुआ। लिफ्ट में इस वक्त कोई नहीं था। लिफ्ट बंद होने लगी, तभी लिफ्ट दोबारा से खुल गई। एलविश ने देखा कोई नहीं है, तभी उसकी नजर नीचे गई। एक छोटा सा बच्चा लिफ्ट के अंदर दाखिल हो रहा था। उसे बच्चे ने सीएसपी लगा रखी थी। एलविश ने बच्चे पर ज्यादा ध्यान नहीं दिया और ग्राउंड फ्लोर का बटन प्रेस किया। एलविश ने अपना फोन देखा तो लिफ्ट में नेटवर्क नहीं आ रहा था, इसलिए एलविश ने अपना फोन पॉकेट में रख दिया। इस वक्त उसके फेस पर कोई भाव नहीं थे। तभी एलविश की नजर उस छोटे से बच्चे पर गई जो अपने आईपैड पर कुछ कर रहा था। तभी वह बच्चा गुस्से में बोला, शिट, नेटवर्क नहीं आ रहा। एलविश ने उस तरफ देखा और उसके भौहें तन गई। इतना छोटा होकर शिट वर्ड यूज कर रहा है। एलविश ने सोचा, छोटे छोटे बच्चे आईपैड लेकर घूमते हैं, जितना बड़ा खुद नहीं था उतना बड़ा आईपैड लेकर घूम रहा था। अचानक से लिफ्ट हिलने लगी और लिफ्ट में मौजूद एलविश और छोटा बच्चा भी मिलने लगे। वह दोनों अभी समझने की कोशिश ही कर रहे थे कि क्या हुआ, उससे पहले लिफ्ट रुक गई। लिफ्ट खराब हो चुकी थी, इसका अंदाजा उन दोनों को ही हो गया था। उस छोटे बच्चों के चेहरे पर तेवरिया आ गई और उसने अपने छोटे छोटे पैरों को उठाकर लिफ्ट पर जोर से लात मारी और बोला, खुल जा सिम सिम। उसकी हरकत को देखकर एलविश हैरान हो गया और उसके शब्दों को सुनकर एलविश की भौहें उचक गई। तभी एलविश तेज आवाज में बोला, वह ऐसे नहीं खुलेगा, लिफ्ट खराब हो चुकी है। तभी छोटे बच्चों की भौहें तन गई और उसने अपना सिर उठाकर एलविश की तरफ देखा। एलविश ने जैसे उस बच्चे का फेस देखा वह हैरान हो गया और बोला, तुम। वही ईशान भी एलविश को देख रहा था। उसे यह अंकल कहीं देखा देखा लग रहा है, लेकिन उसे याद नहीं आ रहा था। तभी एलविश ईशान को देखते हुए बोला, तुम यहाँ क्या कर रहे हो?
जाहिर तौर पर एलविश ईशान को विहान समझ रहा था। तभी ईशान बोला, लिफ्ट में लोग क्यों आते हैं? तभी ईशान एलविश को गौर से देखने लगा और एकदम से उसे याद आया कि यह तो उनके फ्लैट के सामने रहने वाला बूढ़ा अंकल है जिसने उसके भाई को खूब परेशान किया था। ईशान एलविश को घूर रहा था। वही एलविश ने जब ईशान को खुद को घूरता हुआ पाया तो उसकी आंखें छोटी छोटी हो गई। इस बच्चे की इतनी हिम्मत, वह लोगों को घूरा तो लोग डर जाते हैं। इस बच्चे से उसकी कोई तो पिछले जन्म के दुश्मनी थी, वरना वह इस बच्चे से बार बार क्यों टकरा जाता है। और यह बच्चा सिर्फ दिखाने में ही बच्चा था और इसका माइंड डेविल जैसा है और उसके डेविल की एक साइड में देख चुका था। वही एलविश ईशान को घूरते हुए बोला, तुम मुझे क्यों घूर रहे हो बच्चे? तभी ईशान ने अपना मुंह फेर लिया और बोला, मैं बच्चा नहीं हूँ। एलविश ने भौहें उचकाकर ईशान को देखा और बोला, फिर कौन हो तुम? ईशान ने अपनी रूबी आवाज में कहा, रघुवंशी। तभी एलविश ने अपने होठ भींचिए। ईशान ने मुंह बनाते हुए कहा, लास्ट थिंग अंकल, आप में ऐसा घूरने जैसा कुछ भी नहीं है। तभी एलविश की आंखें छोटी छोटी हो गई। यह बच्चा, इसकी जुबान कितनी तेज चलती है, कद से लंबी तो उसकी जुबान है। वही ओहना ने एटीट्यूड से अपनी कैप को पीछे किया और लिटिल डेविल स्माइल करते हुए एलविश को इग्नोर कर दिया और लिफ्ट के कोने में जाकर खड़ा हो गया। एलविश ने उस टिंगू से बच्चे को घूरा और यह मुझे इग्नोर कर रहा था और स्टाइल मार रहा था, लेकिन अंदर से ईशान को थोड़ा डर भी लग रहा था। एलविश की प्रेजेंस की वजह से उसे रिलैक्स फील हो रहा था, लेकिन उसे अपनी मम्मा की याद आ रही थी और अगर उसकी मम्मा को पता चल गया कि वह वार्ड में नहीं है तो उसे डांट भी पड़ेगी और उसकी मम्मा उसे उल्टा लटका देगी और उसका बम भी लाल कर देगी। ईशान खुद को स्ट्रांग बच्चा मानता था, लेकिन अभी वह तो छोटा ही। काफी वक्त बीत गया था लेकिन अभी तक लिफ्ट नहीं खुली थी, जिससे एलविश को गुस्सा आने लगा था। वह अपना फोन कब से ट्राई कर रहा था लेकिन नेटवर्क ही नहीं आ रहा था। अब ईशान को भी डर लग रहा था और अचानक से लिफ्ट की लाइट भी बंद हो गई, जिससे ईशान डर गया और वह आकर एलविश के पैरों से लिपट गया। और एलविश ने जब खुद के पैरों पर किसी की पकड़ महसूस की तो उसने अपना से नीचे किया, लेकिन अंधेरा में होने की वजह से उसे नजर नहीं आ रहा था, इसलिए उसने अपने मोबाइल की टॉर्च ऑन की और देखा तो उसके पैरों से ईशान लिपटा हुआ था। तभी एलविश ने ईशान से कहा, तुम्हें क्या हुआ है बच्चे? लेकिन ईशान कुछ नहीं बोल रहा था, बस मम्मा मम्मा कर रहा था। उसे अपनी मम्मा की याद आ रही थी। एलविश समझ सकता था कि बच्चा भी छोटा है, भले फिर वह कितना धीट और बदमाश क्यों ना हो। विहान की हरकतों से एलविश परेशान हो गया था कि बच्चा कितना चालाक और शातिर है और कहीं ना कहीं विहान से एलविश इम्प्रेस भी था। उसकी इतनी छोटी उम्र में इंटेलिजेंस देखकर कल भी समझ गया था कि यह बच्चा काबिले तारीफ है। एलविश ने विहान को अपनी गोद में उठा लिया। वही कहर फोन पर बातें करके वापस वार्ड के अंदर आ गई तो विहान और आहन को हॉस्पिटल बेड पर देखा जो अपने अपने आईपैड पर न जाने क्या ड्रॉ कर रहे थे। कहर ने अपनी नजरें चारों तरफ घुमाई, लेकिन उसे उसका बड़ा बेटा नहीं दिखाई दे रहा था। कहर ने आहान विहान को देखते हुए पूछा, ईशान कहाँ है? तभी आहन विहान ने अपना सिर उठाकर अपनी मम्मा को देखा और बोले, भाई तो अभी यहीं थे, शायद वह वॉशरूम गए होंगे। कहर ने अपना सिर हाँ में हिला दिया और वार्ड के अंदर के वॉशरूम के दरवाजे पर जाकर खड़ी हो गई और आवाज लगाते हुए बोली, ईशान क्या तुम आंधा हो? लेकिन अंदर से कोई आवाज नहीं आई। कहर ने दो चार बार आवाज लगाई, लेकिन अंदर से कोई रिस्पांस नहीं आ रहा था, जिससे कहर लगभग समझ चुकी थी कि ईशान नहीं है, वरना वह अभी तक तो बोलता। लेकिन फिर भी कहर ने अपना शक दूर करने के लिए अंदर झांक कर देखा तो वहां कोई नहीं था। कहर ने मन में सोचा, अब ये शैतान बच्चा कहाँ चला गया, मैंने मना किया था कि कहीं बाहर न जाए। कहर कॉरिडोर में आई और ईशान को आवाज देते हुए बोली, ईशान कहाँ हो, तुमसे बेटू मम्मा पास आऊं। वह ज्यादा जोर से भी नहीं बोल सकती थी क्योंकि यह हॉस्पिटल था और अस्पताल में साइलेंस ही बरकरार रखनी होती है। कहर परेशान हो गई थी। कहर ने सोचा शायद ईशान समीर के साथ है, लेकिन समीर तो आज आया ही नहीं था। ये शैतान बच्चा कहाँ चला गया? इन तीनों ने कसम खा रखी है कि एक दिन शैतानी नहीं करेंगे तो उनका दिन नहीं चलेगा और रोज कहर को परेशान करके रख देते थे। लिफ्ट के अंदर ईशान रोने लगा था और मम्मा मम्मा कर रहा था क्योंकि अब उसे डर लग रहा था। वही एलविश ईशान को लेकर बैठ गया था। कहर ने अचानक से देखा कि लोगों की भीड़ लगी हुई है, शायद कुछ खराब हो गया था तो उसे ठीक करने के लिए टीम आई हुई थी। कहर ने वहां पर मौजूद किसी शख्स से पूछा, यहाँ क्या हो रहा है? उस शख्स ने कहर को देखते हुए जवाब दिया कि लिफ्ट खराब हो गई है और उसे ठीक किया जा रहा है, अंदर कुछ लोग फंसे हुए हैं। ये सुनकर कहर घबरा गई, कहीं ईशान लिफ्ट के अंदर तो नहीं। ये सुनकर तो कहर की मानो जान निकल गई और उसने जल्दी से पूछा, लिफ्ट के अंदर कौन कौन है? तभी उसे शख्स ने कहर को जवाब देते हुए कहा, सीसीटीवी फुटेज से पता चला है कि लिफ्ट के अंदर एक रईस आदमी और एक छोटा सा बच्चा है। ये सुनकर मानो कहर की सांस रुक गई और उसके चेहरे पर घबराहट दिखने लगी। कहर जोर से चिल्लाई और बोली, प्लीज लिफ्ट को खोले, अंदर मेरा बच्चा है। कहर समझ गई थी कि वह बच्चा कोई और नहीं ईशान है। कहर की आंखों में आंसू आ गए थे। मेरा बेटा अंदर कैसे होगा, उसे सांस तुम्हारी होगी ना। कहर का गला रुद गया। वही लिफ्ट के अंदर ईशान ने एलविश को देखते हुए कहा, मुझे सुसु जाना है अंकल। ये सुनकर तो एलविश का दिमाग घूम गया और उसने ईशान को घूरते हुए कहा, तुम यहाँ पर वॉशरूम कैसे जा सकते हो, कंट्रोल करके रखो। तभी ईशान अपनी पीपी को पकड़कर उछलने लगा, प्लीज जल्दी, मुझे बहुत तेज सुसु आया हुआ है। ईशान एलविश को घूर रहा था। वही एलविश ने जब ईशान को खुद को घूरता हुआ पाया तो उसकी आंखें छोटी छोटी हो गई। इस बच्चे की इतनी हिम्मत, वह लोगों को घूरा तो लोग डर जाते हैं। इस बच्चे से उसकी कोई तो पिछले जन्म के दुश्मनी थी, वरना वह इस बच्चे से बार बार क्यों टकरा जाता है और यह बच्चा सिर्फ दिखाने में ही बच्चा था और इसका माइट डेविल जैसा है और उसके डेविल की एक साइड में देख चुका था। वही एलविश ईशान को घूरते हुए बोला, तुम मुझे क्यों घूर रहे हो बच्चे? तभी ईशान ने अपना मुंह फेर लिया और बोला, मैं बच्चा नहीं हूँ। एलविश ने भौहें उचकाकर ईशान को देखा और बोला, फिर कौन हो तुम? ईशान ने अपनी रूबी आवाज में कहा, रघुवंशी। तभी एलविश ने अपने होठ भींच लिए। ईशान ने मुंह बनाते हुए कहा, लास्ट थिंग अंकल, आप में ऐसा घूरने जैसा कुछ भी नहीं है। तभी एलविश की आंखें छोटी छोटी हो गई। यह बच्चा, इसकी जुबान कितनी तेज चलती है, कद से लंबी तो उसकी जुबान है। वही ओहना ने एटीट्यूड से अपनी कैप को पीछे किया और लिटिल डेविल स्माइल करते हुए एलविश को इग्नोर कर दिया और लिफ्ट के कोने में जाकर खड़ा हो गया। एलविश ने उस टिंगू से बच्चे को घूरा और यह मुझे इग्नोर कर रहा था और स्टाइल मार रहा था, लेकिन अंदर से ईशान को थोड़ा डर भी लग रहा था। एलविश की प्रेजेंस की वजह से उसे रिलैक्स फील हो रहा था, लेकिन उसे अपनी मम्मा की याद आ रही थी और अगर उसकी मम्मा को पता चल गया कि वह वार्ड में नहीं है तो उसे डांट भी पड़ेगी और उसकी मम्मा उसे उल्टा लटका देगी और उसका बम भी लाल कर देगी। ईशान खुद को स्ट्रांग बच्चा मानता था, लेकिन अभी वह तो छोटा ही। काफी वक्त बीत गया था लेकिन अभी तक लिफ्ट नहीं खुली थी, जिससे एलविश को गुस्सा आने लगा था। वह अपना फोन कब से ट्राई कर रहा था लेकिन नेटवर्क ही नहीं आ रहा था। अब ईशान को भी डर लग रहा था और अचानक से लिफ्ट की लाइट भी बंद हो गई, जिससे ईशान डर गया और वह आकर एलविश के पैरों से लिपट गया और एलविश ने जब खुद के पैरों पर किसी की पकड़ महसूस की तो उसने अपना से नीचे किया, लेकिन अंधेरा में होने की वजह से उसे नजर नहीं आ रहा था, इसलिए उसने अपने मोबाइल की टॉर्च ऑन की और देखा तो उसके पैरों से ईशान लिपटा हुआ था। तभी एलविश ने ईशान से कहा, तुम्हें क्या हुआ है बच्चे? लेकिन ईशान कुछ नहीं बोल रहा था, बस मम्मा मम्मा कर रहा था। उसे अपनी मम्मा की याद आ रही थी। एलविश समझ सकता था कि बच्चा भी छोटा है, भले फिर वह कितना ढीठ और बदमाश क्यों ना हो। विहान की हरकतों से एलविश परेशान हो गया था कि बच्चा कितना चालाक और शातिर है और कहीं ना कहीं विहान से एलविश इम्प्रेस भी था। उसकी इतनी छोटी उम्र में इंटेलिजेंस देखकर कल भी समझ गया था कि यह बच्चा काबिले तारीफ है। एलविश ने विहान को अपनी गोद में उठा लिया। वही कहर फोन पर बातें करके वापस वार्ड के अंदर आ गई तो विहान और आहन को हॉस्पिटल बेड पर देखा जो अपने अपने आईपैड पर न जाने क्या ड्रॉ कर रहे थे। कहर ने अपनी नजरें चारों तरफ घुमाई लेकिन उसे उसका बड़ा बेटा नहीं दिखाई दे रहा था। कहर ने आहान विहान को देखते हुए पूछा, ईशान कहाँ है? तभी आहन विहान ने अपना सिर उठाकर अपनी मम्मा को देखा और बोले, भाई तो अभी यहीं थे, शायद वह वॉशरूम गए होंगे। कहर ने अपना सिर हाँ में हिला दिया और वार्ड के अंदर के वॉशरूम के दरवाजे पर जाकर खड़ी हो गई और आवाज लगाते हुए बोली, ईशान क्या तुम आंध हो? लेकिन अंदर से कोई आवाज़ नहीं आई। कहर ने दो चार बार आवाज़ लगाई लेकिन अंदर से कोई रिस्पांस नहीं आ रहा, जिससे कहर लगभग समझ चुकी थी कि ईशान नहीं है, वरना वह अभी तक तो बोलता। लेकिन फिर भी कहर ने अपना शक दूर करने के लिए अंदर झांक कर देखा तो वहां कोई नहीं था। कहर ने मन में सोचा, अब ये शैतान बच्चा कहाँ चला गया, मैंने मना किया था कि कहीं बाहर न जाए। कहर कॉरिडोर में आई और ईशान को आवाज देते हुए बोली, ईशान कहाँ हो, तुमसे बेटू मम्मा पास आऊं। वह ज्यादा जोर से भी नहीं बोल सकती थी क्योंकि यह हॉस्पिटल था और अस्पताल में साइलेंस ही बरकरार रखनी होती है। कहर परेशान हो गई थी। कहर ने सोचा शायद ईशान समीर के साथ है, लेकिन समीर तो आज आया ही नहीं था। ये शैतान बच्चा कहाँ चला गया? इन तीनों ने कसम खा रखी है कि एक दिन शैतानी नहीं करेंगे तो उनका दिन नहीं चलेगा और रोज कहर को परेशान करके रख देते थे। लिफ्ट के अंदर ईशान रोने लगा था और मम्मा मम्मा कर रहा था क्योंकि अब उसे डर लग रहा था। वही एलविश ईशान को लेकर बैठ गया था। कहर ने अचानक से देखा कि लोगों की भीड़ लगी हुई है, शायद कुछ खराब हो गया था तो उसे ठीक करने के लिए टीम आई हुई थी। कहर ने वहां पर मौजूद किसी शख्स से पूछा, यहाँ क्या हो रहा है? उस शख्स ने कहर को देखते हुए जवाब दिया कि लिफ्ट खराब हो गई है और उसे ठीक किया जा रहा है, अंदर कुछ लोग फंसे हुए हैं। ये सुनकर कहर घबरा गई, कहीं ईशान लिफ्ट के अंदर तो नहीं। ये सुनकर तो कहर की मानो जान निकल गई और उसने जल्दी से पूछा, लिफ्ट के अंदर कौन कौन है? तभी उसे शख्स ने कहर को जवाब देते हुए कहा, सीसीटीवी फुटेज से पता चला है कि लिफ्ट के अंदर एक रईस आदमी और एक छोटा सा बच्चा है। ये सुनकर मानो कहर की सांस रुक गई और उसके चेहरे पर घबराहट दिखने लगी। कहर जोर से चिल्लाई और बोली, प्लीज लिफ्ट को खोलें, अंदर मेरा बच्चा है। कहर समझ गई थी कि वह बच्चा कोई और नहीं ईशान है। कहर की आंखों में आंसू आ गए थे। मेरा बेटा अंदर कैसे होगा, उसे सांस तुम्हारी होगी ना। कहर का गला रुद गया। वही लिफ्ट के अंदर ईशान ने एलविश को देखते हुए कहा, मुझे सुसु जाना है अंकल। ये सुनकर तो एलविश का दिमाग घूम गया और उसने ईशान को घूरते हुए कहा, तुम यहाँ पर वॉशरूम कैसे जा सकते हो, कंट्रोल करके रखो। तभी ईशान अपनी पीपी को पकड़कर उछलने लगा, प्लीज जल्दी, मुझे बहुत तेज सुसु आया हुआ है। ईशान एलविश को घूर रहा था। वही एलविश ने जब ईशान को खुद को घूरता हुआ पाया तो उसकी आंखें छोटी छोटी हो गई। इस बच्चे की इतनी हिम्मत, वह लोगों को घूरा तो लोग डर जाते हैं, इस बच्चे से उसकी कोई तो पिछले जन्म के दुश्मनी थी, वरना वह इस बच्चे से बार बार क्यों टकरा जाता है। और यह बच्चा सिर्फ दिखाने में ही बच्चा था और इसका माइंड डेविल जैसा है और उसके डेविल की एक साइड में देख चुका था। वही एलविश ईशान को घूरते हुए बोला, तुम मुझे क्यों घूर रहे हो बच्चे?
तभी ईशान ने अपना मुंह फेर लिया और बोला, मैं बच्चा नहीं हूँ। एलविश ने भौहें उचका कर ईशान को देखा और बोला, फिर कौन हो तुम? ईशान ने अपनी रूबी आवाज में कहा, रघुवंशी। तभी एलविश ने अपने होठ भींच लिए। ईशान ने मुंह बनाते हुए कहा, लास्ट थिंग अंकल, आप में ऐसा घूरने जैसा कुछ भी नहीं है। तभी एलविश की आंखें छोटी छोटी हो गई। यह बच्चा, इसकी जुबान कितनी तेज चलती है, कद्द से लंबी तो उसकी जुबान है। वही ओहना ने एटीट्यूड से अपनी कैप को पीछे किया और लिटिल डेविल स्माइल करते हुए एलविश को इग्नोर कर दिया और लिफ्ट के कोने में जाकर खड़ा हो गया। एलविश ने उस टिंगू से बच्चे को घूरा और यह मुझे इग्नोर कर रहा था और स्टाइल मार रहा था, लेकिन अंदर से ईशान को थोड़ा डर भी लग रहा था। एलविश की प्रेजेंस की वजह से उसे रिलैक्स फील हो रहा था, लेकिन उसे अपनी मम्मा की याद आ रही थी और अगर उसकी मम्मा को पता चल गया कि वह वार्ड में नहीं है तो उसे डांट भी पड़ेगी और उसकी मम्मा उसे उल्टा लटका देगी और उसका बम भी लाल कर देगी। ईशान खुद को स्ट्रांग बच्चा मानता था, लेकिन अभी वह तो छोटा ही। काफी वक्त बीत गया था लेकिन अभी तक लिफ्ट नहीं खुली थी, जिससे एलविश को गुस्सा आने लगा था। वह अपना फोन कब से ट्राई कर रहा था लेकिन नेटवर्क ही नहीं आ रहा था। अब ईशान को भी डर लग रहा था और अचानक से लिफ्ट की लाइट भी बंद हो गई, जिससे ईशान डर गया और वह आकर एलविश के पैरों से लिपट गया और एलविश ने जब खुद के पैरों पर किसी की पकड़ महसूस की तो उसने अपना से नीचे किया, लेकिन अंधेरा में होने की वजह से उसे नजर नहीं आ रहा था, इसलिए उसने अपने मोबाइल की टॉर्च ऑन की और देखा तो उसके पैरों से ईशान लिपटा हुआ था। तभी एलविश ने ईशान से कहा, तुम्हें क्या हुआ है बच्चे? लेकिन ईशान कुछ नहीं बोल रहा था, बस मम्मा मम्मा कर रहा था। उसे अपनी मम्मा की याद आ रही थी। एलविश समझ सकता था कि बच्चा भी छोटा है, भले फिर वह कितना ढीठ और बदमाश क्यों ना हो। विहान की हरकतों से एलविश परेशान हो गया था कि बच्चा कितना चालाक और शातिर है और कहीं ना कहीं विहान से एलविश इम्प्रेस भी था। उसकी इतनी छोटी उम्र में इंटेलिजेंस देखकर कल भी समझ गया था कि यह बच्चा काबिले तारीफ है। एलविश ने विहान को अपनी गोद में उठा लिया। वही कहर फोन पर बातें करके वापस वार्ड के अंदर आ गई तो विहान और आहन को हॉस्पिटल बेड पर देखा जो अपने अपने आईपैड पर न जाने क्या ड्रॉ कर रहे थे। कहर ने अपनी नजरें चारों तरफ घुमाई लेकिन उसे उसका बड़ा बेटा नहीं दिखाई दे रहा था। कहर ने आहान विहान को देखते हुए पूछा, ईशान कहाँ है? तभी आहन विहान ने अपना सिर उठाकर अपनी मम्मा को देखा और बोले, भाई तो अभी यहीं थे, शायद वह वॉशरूम गए होंगे। कहर ने अपना सिर हाँ में हिला दिया और वार्ड के अंदर के वॉशरूम के दरवाजे पर जाकर खड़ी हो गई और आवाज लगाते हुए बोली, ईशान क्या तुम आंधा हो? लेकिन अंदर से कोई आवाज नहीं आई। कहर ने दो चार बार आवाज लगाई लेकिन अंदर से कोई रिस्पांस नहीं आ रहा था, जिससे कहर लगभग समझ चुकी थी कि ईशान नहीं है, वरना वह अभी तक तो बोलता। लेकिन फिर भी कहर ने अपना शक दूर करने के लिए अंदर झांक कर देखा तो वहां कोई नहीं था। कहर ने मन में सोचा, अब ये शैतान बच्चा कहाँ चला गया, मैंने मना किया था कि कहीं बाहर न जाए। कहर कॉरिडोर में आई और ईशान को आवाज देते हुए बोली, ईशान कहाँ हो, तुमसे बेटू मम्मा पास आऊं। वह ज्यादा जोर से भी नहीं बोल सकती थी क्योंकि यह हॉस्पिटल था और अस्पताल में साइलेंस ही बरकरार रखनी होती है। कहर परेशान हो गई थी। कहर ने सोचा शायद ईशान समीर के साथ है, लेकिन समीर तो आज आया ही नहीं था। ये शैतान बच्चा कहाँ चला गया। इन तीनों ने कसम खा रखी है कि एक दिन शैतानी नहीं करेंगे तो उनका दिन नहीं चलेगा और रोज कहर को परेशान करके रख देते थे। लिफ्ट के अंदर ईशान रोने लगा था और मम्मा मम्मा कर रहा था क्योंकि अब उसे डर लग रहा था। वही एलविश ईशान को लेकर बैठ गया था। कहर ने अचानक से देखा कि लोगों की भीड़ लगी हुई है, शायद कुछ खराब हो गया था तो उसे ठीक करने के लिए टीम आई हुई थी। कहर ने वहां पर मौजूद किसी शख्स से पूछा, यहाँ क्या हो रहा है। उस शख्स ने कहर को देखते हुए जवाब दिया कि लिफ्ट खराब हो गई है और उसे ठीक किया जा रहा है, अंदर कुछ लोग फंसे हुए हैं। ये सुनकर कहर घबरा गई, कहीं ईशान लिफ्ट के अंदर तो नहीं। ये सुनकर तो कहर की मानो जान निकल गई और उसने जल्दी से पूछा, लिफ्ट के अंदर कौन कौन है। तभी उसे शख्स ने कहर को जवाब देते हुए कहा, सीसीटीवी फुटेज से पता चला है कि लिफ्ट के अंदर एक रईस आदमी और एक छोटा सा बच्चा है। ये सुनकर मानो कहर की सांस रुक गई और उसके चेहरे पर घबराहट दिखने लगी। कहर जोर से चिल्लाई और बोली, प्लीज लिफ्ट को खोलें, अंदर मेरा बच्चा है। कहर समझ गई थी कि वह बच्चा कोई और नहीं ईशान है। कहर की आंखों में आंसू आ गए थे। मेरा बेटा अंदर कैसे होगा, उसे सांस तुम्हारी होगी ना। कहर का गला रूद गया। वही लिफ्ट के अंदर ईशान ने एलविश को देखते हुए कहा, मुझे सुसु जाना है अंकल। ये सुनकर तो एलविश का दिमाग घूम गया और उसने ईशान को घूरते हुए कहा, तुम यहाँ पर वॉशरूम कैसे जा सकते हो, कंट्रोल करके रखो। तभी ईशान अपनी पीपी को पकड़कर उछलने लगा, प्लीज जल्दी, मुझे बहुत तेज सुसु आया हुआ है अंकल, मुझे बहुत तेज सुसु आया हुआ है, ईशान ने उछलते हुए कहा। एलविश ने भौहें उचकाकर ईशान को देखा और बोला, तुम्हें अभी सुसु आना था। तभी ईशान ने एल्फ को देखा और बोला, अब यह इनविटेशन देकर थोड़ी आएगा अंकल। एलविश ने देखा ईशान अपनी पीपी को पकड़कर अपने दोनों पैरों को जोड़कर खड़ा था, शायद उसे बहुत सच में बहुत तेज सुसु आया हुआ था। एलविश परेशान हो गया था, वह कर भी क्या सकता था, लिफ्ट खराब हो चुकी थी। एलविश ने ईशान को दिखा और बोला, अब तुम क्या करोगे। तभी ईशान ने एलविश को गुस्से से देखा और बोला, सुसु। एलविश ने कहा, क्या तुम थोड़ा भी कंट्रोल नहीं कर सकते। तभी ईशान चीखते हुए बोला, नहीं। उसका मुंह अजीब सा बन गया था। वही कहर डर गई थी, उसे ईशान की बहुत फिक्र हो रही थी, अंदर उसका बेटा कैसा होगा। ओहना ने लिफ्ट ठीक कर रहे आदमी की तरफ देखा और बोली, कितना वक्त लगेगा, देखिए प्लीज जल्दी करिए, मेरा फोर साल का बेटा अंदर है। ये सुनकर वह लिफ्ट ठीक कर रहा शख्स हैरान हो गया। वही जायद को जब ये पता चला कि लिफ्ट में एलविश हैं, उसने जल्दी से एक्सपर्ट टीम को बुलाया जो कंट्रोल रूम में थी और देख रही थी कि कहां पर गड़बड़ हुई है। वही ईशान ने सुकून से अपनी आंखें बंद कर ली और उसके होठों पर मुस्कान आ गई। वही एलविश दूसरी तरफ मुंह करके खड़ा था। एलविश ने खुद से कहा, यह उसे क्या क्या देखना और सहना पड़ रहा है। वही ईशान ने अपने शॉर्ट पैंट की जीप को बंद किया और एलविश की तरह पलटा और बोला, अंकल हो गया। एलविश ने ईशान को घूर कर देखा और फिर अजीब सा मुंह बनाकर बोला, अच्छा ठीक है, अब वहां से हटो। ईशान एलविश के बगल में आकर खड़ा हो गया। तभी लिफ्ट हिलने लगी और एक तेज आवाज हुई, शिफ्ट एकदम से नीचे गई और धड़ाम से गिर गई। ये देखकर तो ईशान और एलविश दोनों हैरान हो गए। एलविश ने जल्दी से इंसान को अपनी गोद में उठा लिया और ईशान ने डर की वजह से एलविश को कसकर पकड़ लिया और बोला, अंकल। तभी एलविश ने ईशान के पीठ पर हाथ फेरते हुए कहा, रिलैक्स, कुछ नहीं हुआ है। ईशान डर गया था और को कसकर पकड़कर खड़ा था। लिफ्ट अभी भी नहीं खुली थी। एलविश ने ईशान के सिर पर हाथ फेरते हुए कहा, शांत हो जाओ। तभी ईशान ने अपना छोटा सा सिर उठाकर एलविश को देखा और बोला, अंकल क्या हम यहाँ से कभी नहीं निकाल पाएंगे? तभी एलविश ने ईशान को देखा और बोला, हम यहाँ से जरूर निकलेंगे बाहौल, बस अभी लिफ्ट खुल रही है। ईशान ने धीरे से अपना सिर हिला दिया। ईशान को देखा और सोचने लगा, उसका भाई जैसा कि एलविश के बार में रहा था, एलविश तो वैसे बिल्कुल नहीं था, वह तो बहुत अच्छा था। यह अंकल तो बहुत ही प्यारे हैं, उन्होंने मेरी हेल्प की। वही कहर उसका तो दिल बैठ गया और आंखों में मोटे मोटे आंसू आ गए। लिफ्ट के अंदर ईशान को सफोकेशन होने लगी और वह बोला, अंकल मुझे सांस नहीं आ रही। यह सब इंसान की घबराहट की वजह से हो रहा था। तभी एलविश ने ईशान के छोटे से चेहरे को देखा और बोला, क्यों तुम ऐसा इमेजिन करो कि तुम स्पेस में हो? तभी ईशान बोला, अंकल मैं इतना भी बेवकूफ नहीं हूँ, हम अभी स्पेस में नहीं लिफ्ट में है और अगर अभी थोड़ी देर में लिफ्ट नहीं खुली तो हम दोनों हमेशा के लिए ही रह जाएंगे। करीब वन घंटा हो गया था। एलविश को अपनी गोद में लेकर खड़ा था। तभी लिफ्ट अचानक से खुल गई और एकदम से लिफ्ट के अंदर रोशनी हो गई। ये देखकर एलविश और ईशान दोनों ही चौंक गए। ईशान ने अपना सिर झटके से घुमाकर देखा तो सामने एक्सपर्ट टीम के साथ साथ उसकी मम्मा भी खड़ी थी और जायद भी खड़ा था। ईशान ने जोर से कहा, मम्मा। कहर ने देखा कि उसका बेटा एलविश की गोद में था। कहर को यह उम्मीद नहीं की थी कि लिफ्ट के अंदर उसे एलविश भी मिल जाएगा और उसका बेटा और एलविश दोनों साथ में थे। ये देखकर तो कहर घबरा गई। सो, अभी कहानी जारी रहेगी।
इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। सब्सक्राइब करने के बाद ना घंटी बजा देना ताकि जब भी मैं कोई न्यू वीडियो अपलोड करूं तो तुम्हारे फोन की घंटी भी बजे।